अपने कामों से किसी का जीवन बढ़ला है देश को आगे बढ़ाया है यानि जमीनी स्तर पर काम करने वाले अनसंग हिरोज को पदम सम्मान देने की जो परमपरा देश ने कुछ वर्ष पहले शुरूर की थी वो इस बार भी काइम रखी गई है मेरा आप सभी से आगरह है कि इन लोगों के बारे में उनके योगदान के बारे में जरूर जाने परिवार में उनके बारे में चर्चा करें देखिएगा सबको इससे कितनी प्रेणा मिलती है इस महिने क्रिकेट पीच से भी बहुत अच्छी खबर मिली हमारी क्रिकेट टीम ने शुरूर आती दिक्कतों के बाद सांदार वापस ही करते हुए अस्ट्रेलिया में सिरीज जीती हमारे खिलाडियों का हाड़ वर्क और टिम वर्क प्रेडिक करने वाला है इन सब के बीच दिल्ली में 26 जनवरी को तिरंगा का अपमान देख देश बहुत दुखी भी हुआ हमें आने वाले समय को नई आशा और नविंता से भरना है हमने पिछले साल असाधान सैयम और साहस का परिशे दिया इस साल भी हमें कड़ी मेहनत करके अपने संकल्पों को सिद्ध करना है अपने देश को और तेजगती से आगे ले जाना है मेरे प्यारे देश वासियो इस साल की सुरुवात के साथ ही करोना के खिलाब हमारे लड़ाई को भी करीब करीब एक साल पूरा हो गया है जैसे कॉरोना के खिलाब भारत के लड़ाई एक उधान बनी है वैसे ही अब हमारा vaccination program भी दुनिया में एक मिसाल बन रहा है आज भारत दुनिया का सबसे बड़ा COVID vaccine program चला रहा है आप जानते हैं और भी ज़्यादा गविकी बात क्या है हम सबसे बड़े वैक्सिन प्रोग्राम के साथ ही दुनिया में सबसे तेज गती से अपने नागरिकों का वैक्सिनेशन भी कर रहे हैं सिर्फ 15 दिन में भारत अपने 30 लाग से जादा कोरोना वारियर का टिका करन कर चुका है जबकि अमेरिका जैसे समरुद्ध देश को इसी काम में 18 दिन लगे थे और ब्रिटेन को 36 दिन साथियों मेड इंडिया वैक्सिन आज भारत की आत्म निर्भरता का तो प्रतिक है ही भारत के आत्म गवरों का भी प्रतिक है नमो एप पर यूपी से बाई हिमान सुई यादव ने लिखा है कि मेरीन इंडिया वैक्सिन से मन में एक नाया आता है मदुरई से किर्टी जी लिखती है कि उनके कई विदेशी दोस्त उनको मेसेज भेज़कर भारत का शुक्रिया आदा कर रहे है किर्टी जी के दोस्तों ने उन्हें लिखा है कि भारत ने जिस तरह कोरोना से लड़ाई में दुनिया की मदद किये उससे भारत के बारे में उनके मन में इज्ज़त और भी बढ़ गई है किर्टी जी देश का ये गवरोगान सुनकर मन की बात के सोताओं को भी घर्व होता है आजकल मुझे भी अलग-अलग देशों के राष्टपती और प्रधामनत्रियों के तरफ से भारत के लिए ऐसे ही संदेश मिलते हैं आपने भी देखा होगा अभी ब्रजील के राष्टपती ने ट्वीट करके जिस तरह से भारत को धन्यवाद दिया है वो देखकर हर भारतियों के तना अच्छा लगा हजारों किलोमेटर दूर दुनिया के दूर सुदूर कोने के निवासियों को रामायन के उस प्रसंग की इतनी गहरी जानकारी है उनके मन पर गहरा प्रभाव है ये हमारी संस्कृति की विशेस्ता है साथियों इस वैक्षिनेशन कारक्यम में आपने एक और बात पर अवशे ध्यान दिया होगा संकट के समय में भारत दुनिया की सेवा इसलिए कर पा रहा है क्योंकि भारत आज दवाओं और वैक्षिन को लेकर सक्षम है आत्म निर्भर है यही सोच आत्म निर्भर भारत अभियान की भी है भारत जितना सक्षम होगा उतनी ही अधिक मानवता की सेवा करेगा उतना ही अधिक लाब दुनिया को होगा मेरे प्यारे देश्वासियों हर बार आपके धेर सारे पत्र मिलते हैं नमो एप और माय गौव पर आपके मेसेजीज फॉन कॉल्स के माध्यम से आपकी बाते जानने का अफसर मिलता है